जीवन के दिशाधारा और उसका सार्थक सुनियोजन लिखक भ्रह्मुवर्चस जीवन संपदा का सुनियोजन आज का युगधर्म स्वाउपार्जित्थन बैभव और इश्वर प्रदत श्रम समय का उपयोग शत प्रतिशत शरीर सुविधा में ही नियोजित रहने लगे तो समझना चाहिए कि आत्म पोशन का द्वार बंद हो गया ऐसी दिशा में अंतर नहित देवत्व की भूग प्यास से तडपने जैसे स्थिती में पड़े रहना पड़ेगा शरीर जीए पर आत्मा न मरे ऐसा सुयोग बंद सके तो समझना चाहिए कि बुद्धी मता काम आई दूर दर्शिता को उपयोगिता दी गई यह जीवन की सर्वोपरी समस्या है दैनिक प्रयोजन में आए दिन कई उतार चड़ाव सामने आते हैं उनका महत्व राई रत्ती जितना है राई को परवत और परवत को राई की तरह नहीं आका जाना चाहिए आए दिन सामने आने वाली समस्याएं अपने समाधान मांगती हैं और विवेक एवं पारुष की जाच परताल करने के बाद इधर या उधर लुड़क जाती हैं जिसका जितना महत्व है उसे उतना मान मिलना चाहिए तिल का तार नहीं बनाया जाना चाहिए सर्वोपरी महत्व की समस्या एक ही है उसी पर पूरी तरह अपना वर्तमान और भवेश्य अवस्थित है वह है जीवन की समपदा का सही सदुपयो करा सकने वाला निर्धारण जिसने इस गुत्थी को सुलचा लिया समझना चाहिए कि उसकी प्राया सभी साधारण समस्याए अनायास ही हल हो गई जीवन अजैस्र सौभाग्य की तरह मिला है इसका महत्व समझा जाना चाहिए यों फिजूल खर्ची और बरवादी हर वस्तू की बुरी मानी जाती है पर यदि जीवन समपदा के वारे में उस मूर्खता का उपयोग हुआ तो समझना चाहिए कि अनर्थ ही हो गया ऐसा अनर्थ जिसका भूल सुधार समय निकल जाने के उपराद किसी भी प्रकार संभव नहीं हो सकता मनुश्य इस रस्टी का मुकुट मनी है तद नुरूप ही उसे गौरव और बर्चस्व भी मिला है उसके उपकरण एवं साधन न किवल असीम है वरन उच्च अस्तरिय भी है इनका उपयोग भी यदि उसी प्रक्रिया से होता रहे जिसे क्रमी कीट अनायास ही संपन्न करते रहते हैं तो फिर समझना चाहिए कि हीरा घुमची के बदले बेच दिया गया चंदन को जलाओ लकडी की तरह प्रयुक्त किया गया पेट और प्रजनन का ताना बाना बुन लेने जितनी कुशलता शुद्र इस्तर के जीवधारियों को भी प्राप्त है इसी कोलू में यदि मनुश्य भी पिस्ता रहा तो समझना चाहिए कि राजगदी के समय बनवास मिलने जैसी दुर्गट ना घटित हो गई यदि मनुश्य इतनी छोटी परिधी में जीए इसी को चक्र में कोलू का बैल बना रहे तो समझना चाहिए कि उपलब्द गरिमा का शाद तरपंड हो गया मनुश्य महान है महान का जेस्ट पुत्र युवराज है इसलिए सभावतह उसका उत्तरदायत्व भी महान है उनकी उपेक्षा अवग्या इसलिए नहीं होनी चाहिए कि लोब मोह जाल जनजाल में उल्चे रहने के अतिरेक और कुछ सूझता ही नहीं महान प्रयोजनों की ओर ध्यान दिया ही नहीं जाता है योनियों के उपर उठकर मनुश्य इस्तर तक पहुचने पर मंजिल पूरी नहीं हो पाती अभी महामानवों, रिशियों, सिद्ध पुरुषों, देवात्माओं और अब तारों की पदोन्नती के अनेकों अवसर विद्धमान है उन सब से मुख मोड कर ललक लिपसा की कीचर की नहीं चाड़ते रहना चाहिए विश्व उद्ध्यान को अधिकाधिक सुरम्य समुननत सुव्य वस्थित बनाने की जिम्मेदारी मात्र मनुष्य की है आदिम यूग से लेकर अब तक की इतिहास में उसी की गरिमा का बोल बाला है उबडखावडखाई गड़ों वाली इस कानी कुबड़ी धर्ती को चेत्र जैसी सुन्दर कलाकरती के रूप में परिनित करने में उसकी सूज भूज और ततपरताने महती भूमी का निभाई है पर आगे समगर प्रयोजन पूरा कहां हुआ जो करना शेश है जितना कराना बाकी है वह कहीं अधिक है विगत की दुलना में आगत अधिक भारी है उस जिम्मेदारी का बहन भी उसी को करना पड़ेगा मनुश भी सोभावतह वन मानुशों की विरादरी का है मानुवी जेतना की विकास की अगरनित मंजिले पूरी हुई है आदिमकाल में न भाशा थी न लिपी न वस्त्र थे न उध्योग सिक्षा, चिकित्सा, परिवहन, संचार, शिल्प विज्ञान, कला जैसे प्रसंगों से नरवानरों का भला क्या समवंध रहा होगा यह मानुवी सूज पूज ही है कि उसने परिवार संस्थान, समाज और शासन का ढढाचा खड़ा कर दिया नीती, दर्शन, आचरण और अनुशासन का ऐसा तांत्र खड़ा किया यह मनुश्य को सभ्यता का दावेदार और सुसंसकारिता का धनी कहा जा सकता है इसमें इश्वर की अनुकंपा के उपरांथ यदि किसी की सराह न हो तो इसके लिए मनुश्य द्वारा चेतना छेत्र में प्रस्तुत की गई भूमिका को ही श्रिय दिया जाएगा सुविदा समवर्धन और भावनात्मक परिशकार की दो रचनात्मक छेत्र दो मानवी पुरुशार्थ को भाव भरे निमंत्रन देते हैं समय की चुनौती भी वरिस्टता को जगजोरती है इसके अतिरेक्त सम्व्याप्त विक्रतियों की गंदगी भी कम विशमता उत्पन नहीं कर रही है अनाचार का प्रदूशन वातावरण में इतनी घुटन भर रहा है कि सांस लेते न बन पड़े इससे जूजना एक तीसरा मूर्चा है जिसमें लड़ने के लिए भी मनुष्य को ही प्रत्यंचा चड़ानी और तुम्बीर की फेंट बांधनी पड़ेगी सर्वनाश की विशम विभीशिका में इस महाभारत के लिए गांडी वधारी को नियती ने आवहान भीजा है युगधर्म के निर्वाह से इंकार करने की बात उससे नहीं बन पड़ेगी जिन में मानवी गरिमा के अनुपम ओजस विद्धमान है मनुष्य पेड़ नहीं है उसकी सत्ता श्रेश्न के लिए समर्पित नहीं हो सकती निर्वाह का दिल लालच का परवत बन पड़े ऐसा भी क्या परिवार एक हंसता हसाता उद्ध्यान है उसे भव अंधन मान कर क्यों रखा जाए समाज की साथ जुड़कर उद्धात विशालता का अभ्यास किया जाता है उन में भेडियों जैसा परस पर फार खाने का प्रचलन क्यों बड़े करने योग्य वह नहीं है जो किया जा रहा है सोचने योग्य वह नहीं है जो सोचा जा रहा है मानवी गरिमा को ना अस्त होना चाहिए और ना अंत होने जैसी व्यपन्नता से आक्रांत होना चाहिए तब करना क्या? इसका उत्तर एक ही है कि हम मैंसे हर एक मानवी गरिमा का स्मरण करे देखे कि उसके लिए उलर का भुनगा हुए का मैडक बनकर संकीनता की चार दिवारी में बैठा रहना ही परियाप्त है या इससे आगे की भी कुछ बात हो सकती है विचार की आवश्यक्ता ही न समझी जाए तो बात दूसरी है अनिता गहराई में उतरने पर हर सीड़ी एक भाव भरी प्रेडना प्रस्तुत करती दिखाई देगी नव परिवर्तन के प्रभात पर्व पर उसे विशेश रूप से अपने महान उत्तरदायतों का इस्मरण करना चाहिए और जो संभव हो सके उसके लिए अधिकाधिक साहस जुटाना चाहिए कौन क्या करे यह निर्धारन अतिसरल है अपनी मनह स्थिती और परिस्थिती के अनुसार नव स्रजन की त्रिवेणी की किसी भी धारा में इस्नान अव गाहन करने लगे सुव्यवस्था, स्वच्छता और शालीनता की तीन मोर्चों मैं से किसी पर भी तीनों पर भी जूझने का उक्रम बन सकता है अभाव, अज्ञान और अनाचार के त्रिविद असुर, महीश अशुर, भसमासुर और ब्रत्तासुर की तरह आलस्य, अहंकार और अनाचार की तरह अपनी दुरदांत दुस्टता का परिचे दे रहे हैं ऐसे आपत्तिकाल में किसी भी जीवन्त को मुख दर्शक बना कर हाथ पर हाथ रख कर बैठे रहना अशुभनिय होगा तिनके की आड में परवत नहीं छिपाना चाहिए, मनुष्य ना विवश है, ना पराधीन, ना दुरबन आत्म विस्म्रती ही उस पर अभिशाप की तरह चड़ दोड़ती है और राजा को रंक जैसी अनुभूती कराती है जिस कच्चे धागे में गजराज को बांथ रखा है, वह लोहे का रस्ता नहीं है पूँच हिलाने कान फर्फडाने भर से इधर उधर किया जा सकता है इस प्रयास का शुभारंभ कैसे हो, इसके लिए पट्टी पूजन की तरह छोटा श्री गणेश भी किया जा सकता है और एका की बड़ा साहस ना बन पढ़ने पर बच्चे की भाती उंगली पकड़ कर चलना भी सीखा जा सकता है सब कुछ या कुछ नहीं वाली अतिवादिता कोई रास्ता नहीं निकालती वरन असमंजस खड़ा करती है युग निर्मान की सदस्यता में नियूनतम शर्त जुड़ी हुई है कि नित्य नियमित रूप से दस पैसा ग्यान घट में डाला जाए और एक घंटा समय जन संपर्क द्वारा युगांतरिय चेतना की आलोग वितरंड में लगाया जाए इमानदर सदस्यों में से प्रत्यक उसका निर्वाह नियमित रूप से कर रहा है आलसी और अश्रधालू ही आनाकानी करते हैं यह निर्धारन उद्देश यपूर्ण था जागरत आत्माओं को अपनी वरिष्टता बकवास से नहीं सेवा साधना से प्रत्यक्ष प्रमान प्रस्तुत करते हुए सिध करनी चाहिए स्व उपारजित धन और इश्वर प्रदत समय के दोनों ही बैभव ऐसे हैं जिनहें धरोहर माना जाए और सत्प्रब्रती समवर्धन के लिए सदा यश्टा पूर्वक वापस लोटाया जाए संग्षेप में यही है प्रग्या परिवार की सदसिता की पात्रता और बफादारी सिध करने के लिए अनुदान प्रस्तुत करते रहने में आनाकानी न की जाए परिणाम चाहे कितना ही छोटा क्यों न हो पर उसका संकल्प तो उठे अभ्यास तो बने स्मरण तो रहे उदारता की कली तो खिले योगदान की उमंग तो जगे अब समय बहुत आगे बढ़ गया 37 वर्ष पुरा ने उन चंकल्प शिशुओं में प्राओडता प्रकट होनी चाहिए और अनुदान का इस्तर बढ़ना चाहिए 10 पैसा मांगने वाला नवजाद शिशुओं अब एक महीने में एक दिन की आजी विका से कम में अपनी आवशक्ता की पूर्ती नहीं देखता यह आर्थिक कठिनाई का नहीं आस्था की प्राओडता का प्रश्ण है 29 दिन की कमाई में भी महीना कट सकता है इस कटोती में तीन प्रतिशत का अंशदान निकलता है प्राचीन काल में प्रतेक भावनशील अपनी आजी विका का दशांश उरोहित के हाथ में धर्म प्रयुजन के लिए निकालता था और उसमें क्रपणता को किसी भी कारण व्यवधान उत्पन नहीं करने देता था अब आवशक्ता तो हरिश्चंद्र और भामाशाहों जैसी उदारता की है पर उतना न बन पढ़ने पर तीन प्रतिशत की बात तो सोचना ही चाहिए अन्यथा अब स्रजन की इतनी विशाल का योजना जिसके साथ चारसो पचास करोण मनुष्यों का भाग्य और भविश्य जुड़ा है किस प्रकार अपने लक्ष तक पहुँचेगी इस्मरण रहे ध्वन्स से स्रजन महंगा पड़ता है सर्वतों मुखी नव निर्मान में भी तो आखेर कुछ ना कुछ लगेगा ही उसकी पूर्ते कहीं अन्यात्र ना होते देखकर जागरत आत्माओं को ही अपनी रोटी पर कैजी चलानी चाहिए और उस बचत की श्रद्धान जली यूग चेतना की जोली में प्रस्तुत करना चाहिए स्रजनात्मत प्रवरतियों में सद्भाव, संपन्नो का श्रम, समय, प्रचुर मात्रा में लग सके इसका प्रवंद बिना देर लगाए इन्ही दिनों होना चाहिए प्रतीक टोकन की तरह एक घंटा आरंपिक स्थापना में अग कई गुनी अभिवरधी होने चाहिए बीस घंटे में निर्वाह साधन चुटाए जा सकते हैं बचत के चार घंटे इस निमित नियोजित होने चाहिए कि उस आधार पर लोगमानस की परिशकार एवं सत्प्रवरती समवर्धन से समवन्धित अनेकानेक रचनात्मक कारियों का बिजारोपन परिपोशन अभिवर्धन संभव हो सके भागी रथी तब साधना से ही स्वर्गस्थ गंगा को उमिपर बहने और समव्याप्त पिपासा और शीतलता सरलता से परित्रप्त करने का सुयोग बना था इन दिनों फिर से विश्व कर्माओं की जरूरत पड़ रही है वूटी सुदामपुरी को भव्य भक्तों में बदले श्रम समय के नियोजन से ही संसार का वह स्वरूप बना है जैसा की सामने है इसे विक्रत बनाने में तथा कथित वलिस्टों और विशिष्टों ने कोई कमी नहीं रहने दी है अपने युग में समर्थों सुयोग्यों की यही देन है नई बारी उनकी है जो प्रतिभा के धनीन नहीं है किन्तु विश्व मानव की सुसंसकारिता अक्षुम रखने के लिए प्रयतनशेल है ऐसे भावनिस्टों को अपने समय में कटोती करनी चाहिए आपतिकाल में खाना, सोना, चोड़कर भी दुरगटनाव से निपटने में जुटा जाता है इन दिनों इसी इस्तर की उदार ततपड़ता वर्ती जानी चाहिए जो जितना समय बचा सके उसे इसी स्रजन प्रयोजन के लिए प्रस्तुत करे जो सच्चे मन से इसके लिए प्रयतनशील होंगे वे बीस घंटे अपने लिए और चार घंटे युगधर्म के लिए निकाल ही सकेंगे इसमें संदेह की गुंजाइश नहीं है